नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए कुछ प्रश्न हल कर लें जो कि चाल पर और वेग पर आधारित होंगे। तो पहला प्रश्न हमें यहाँ दिया गया है, एक वस्तु 16 मीटर की दूरी 4 सेकंड में तय करती है तथा पुनः 16 मीटर की दूरी 2 सेकंड में तय करती है। वस्तु की औसत चाल ज्ञात करिए। तो सबसे पहले हम सूत्र लिख लेते हैं कि औसत चाल के लिए क्या सूत्र है। तो औसत चाल का क्या आशय हुआ? कुल दूरी, मतलब जो भी कुल दूरी तय की गई है वो कुल दूरी बटे कुल समय, कि पूरा समय कितना लगा उस वस्तु को इतनी दूरी तय करने में। तो अगर हम कुल दूरी की बात करें तो दो हिस्सों में हमें दूरी दी गई है कि पहले ये वस्तु 16 मीटर की दूरी तय करती है जब चार सेकंड लगते हैं, फिर अगली और 16 मीटर की दूरी तय करती है और अब की बार दो सेकंड लगते हैं। तो अगर हम कुल दूरी की बात करें तो कितनी हो जाएगी? 16 धन 16। और अगर हम कुल समय की बात करें तो कितनी हो जाएगी? चार धन दो। तो 16 और 16 का योगफल आ गया 32, चार और दो का योगफल आ गया 6, तो बत्तीस बटे छह यानी कि सोलह बटे तीन, जो कि हो जाता है पांच दशमलव तीन तीन। और अगर हम यहाँ पे बात करें कि इकाई क्या होगी, तो चाल की इकाई हमें पता है कि मीटर प्रति सेकंड होगी। तो औसत चाल हमारे पास आ गई कुल दूरी बटे कुल समय करके पांच दशमलव तीन तीन मीटर पर सेकंड। आप चाहिए तो सोलह बटे तीन मीटर पर सेकंड के रूप में भी इसको छोड़ सकते हैं। आइए एक और यहाँ पे संख्यात्मक प्रश्न देख लें।
और प्रश्न में दिया गया है, एक प्रयोग के दौरान अंतरिक्ष यान से एक सिग्नल को पृथ्वी पर पहुँचने में पाँच मिनट का समय लगता है। तो आइए यहाँ पे फटाफट से एक कोई अंतरिक्ष यान बना लेते हैं। कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं, बस थोड़ा बहुत देखने में हमें ऐसा लगे कि अंतरिक्ष यान की बात हो रही है। और क्या कह रहे हैं कि पृथ्वी पर, तो यहाँ पे बना लेते हैं पृथ्वी। तो अंतरिक्ष यान से पृथ्वी पर पहुँचने में किसी सिग्नल को कितना समय दिया गया है लगता है? पाँच मिनट। ध्यान रखिए कि यहाँ पे मात्रक क्या है? मिनट है। ठीक है? पृथ्वी पर स्थित स्टेशन उस अंतरिक्ष यान की दूरी क्या है? पृथ्वी पर स्टेशन से उस अंतरिक्ष यान की दूरी क्या है? हमें बताना है कि ये दूरी कितनी है अंतरिक्ष यान और पृथ्वी पर इस स्टेशन के बीच में। सिग्नल की चाल प्रकाश की चाल के बराबर है, जो कि तीन गुना दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड है। आइए देखते हैं कि हम इसे कैसे हल करेंगे। अब देखने में तो ये प्रश्न जो है बड़ा जटिल सा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमें घन रूप में दे दी गई चाल, परंतु आप अगर इस प्रश्न को देखें तो ये प्रश्न सबसे आधारभूत सूत्र पर ही आधारित है, जो कि हमें क्या बताता है कि दूरी बराबर होती है चाल गुना समय अंतराल की। समय अंतराल वो समय जो कि इस दूरी को निकालने के लिए प्रयोग किया जाएगा, मतलब दिया गया समय। अब चाल प्रश्न के अनुसार हमें दे दी गई है तीन गुना दस की घात आठ। समय हमें जो दिया गया है, ध्यान दीजिए कि पांच मिनट दिया गया है, क्योंकि हम देखते हैं कि चाल में सेकंड यहाँ पे लिखा है, तो जरूरी है कि हम इस पांच मिनट को सेकंड में बदल लें, जो कि होगा पांच गुना साठ सेकेंड। तो यहाँ पे लिख लेते हैं पांच गुना साठ। अब जब देखिए हम इसका गुणनफल करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो तीन गुना दस की घात आठ गुना पांच, यानी कि तीन गुना पांच पंद्रह गुना दस की घात आठ और साथ में साठ है हमारे पास। फिर पंद्रह गुना छह करेंगे तो नब्बे, साथ में एक शून्य और लग गया ये साठ वाला, गुना दस की घात आठ, और इसको हम लिख सकते हैं नौ गुना दस की घात दस। और ये हमें क्या बताती है कि इतनी दूरी है इस अंतरिक्ष यान और जो पृथ्वी पर जो स्टेशन है जहां से ये बातचीत हो रही है, सिग्नल का आदान प्रदान हो रहा है, उसके बीच की दूरी नौ गुना दस की घात दस मीटर है, या फिर मैं कह लूं नौ गुना दस की घात सात किलोमीटर है।
ये इसलिए मैंने आपको अंतर करके बताया, कई बार प्रश्न में कह देते हैं कि ये दूरी किलोमीटर में बताइए। तो इस प्रकार से बिल्कुल आधारभूत आपने देखा कि यहाँ पे सूत्र प्रयोग हो रहा था और उसकी मदद से हमने ये प्रश्न हल कर लिया। आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। और प्रश्न में क्या दिया गया है? यात्रा शुरू होते समय कार का ओडोमीटर, बहुत ही जरूरी यहाँ पे यहाँ पे एक शब्द है ओडोमीटर 2000 किलोमीटर प्रदर्शित करता है और यात्रा समाप्ति पर 2400 किलोमीटर प्रदर्शित करता है। यदि इस यात्रा में आठ घंटे लगते हैं तो कार की औसत चाल को किलोमीटर प्रति घंटा और मीटर प्रति सेकंड में ज्ञात करें। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक काफी ज्ञानपूर्वक बात पता चल गई, ये बहुत ही जरूरी सूचना हमें यहाँ पे प्रश्न से भी पता चल गई कि ओडोमीटर एक किस प्रकार की युक्ति है। ओडोमीटर एक ऐसी युक्ति है जो कि हमें कुल दूरी बताए। तो जब हम ये कह रहे हैं कि यात्रा शुरू करते समय कार का ओडोमीटर 2000 किलोमीटर बता रहा था, मतलब कि उस क्षण तक उस कार के प्रयोग से 2000 किलोमीटर तय कर लिए गए थे और अब यात्रा समाप्ति के बाद वो ओडोमीटर 2400 किलोमीटर बता रहा है। तो अगर हम ये देखें कि यात्रा के दौरान, यात्रा के दौरान तय की गई दूरी कितनी है, तो क्या आप बता सकते हैं कि क्या होगा? खुद से एक बार अपने आप को इस परिवेश में रख के देखिए कि अगर आप इस बात को समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि दूरी कितनी है। 2400 माइनस 2000 यानी कि 400 किलोमीटर। अब देखिए यहाँ पे हमें एक और बात बता दी गई कि समय कितना लगा। तो जो समय यहाँ पे लगा वो है आठ घंटे, आठ घंटे का समय लगा। तो अब आपको यहाँ पे क्या ज्ञात करनी है? औसत चाल ज्ञात करनी है। तो औसत चाल ज्ञात करने के लिए हमारे पास जो सूत्र है वो सबसे पहले याद करिए। औसत चाल के लिए क्या सूत्र है कि यात्रा के दौरान तय की गई कुल दूरी, कुल दूरी बटे यात्रा के दौरान लगने वाला कुल समय। अब इस प्रश्न में जो सबसे ज्यादा संदेह आ जाता है वो इस बात को लेकर के कि क्या ये 2000 और 2400 का कुछ लेना देना होगा कुल दूरी में? तो उत्तर है नहीं, क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ इस यात्रा के लिए, इस दी गई यात्रा के लिए औसत चाल निकालनी है।
तो कुल दूरी इस यात्रा की जो आपने निकाली वो थी कितनी? 400 किलोमीटर। और इस पूरी यात्रा में लगने वाला समय है आठ घंटे, यानी कि औसत चाल हमारे पास आ गई 50 और यहाँ पे जो मात्रक है वो होगा किलोमीटर, क्योंकि दूरी है किलोमीटर में और समय है घंटे में, तो किलोमीटर प्रति घंटा। अब प्रश्न में कह रहे हैं कि आपको चाल किलोमीटर प्रति घंटे और मीटर प्रति सेकंड में भी ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूँ कि अगर किलोमीटर प्रति घंटे को, ध्यान रखिए, किलोमीटर प्रति घंटे को आपको मीटर प्रति सेकंड में बदलना है तो आपके पास जो भी उत्तर आया आप उसे पांच बटे अट्ठारह से गुणा कर दीजिए। किससे गुणा कर दीजिए? पांच बटे अट्ठारह से। बड़ी से छोटी मात्रक में जा रहे हैं तो पांच बटे अट्ठारह से गुणा कर दीजिए। और मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ कि पांच बटे अट्ठारह कैसे आता है। आपके पास एक किलोमीटर है यहाँ पे और एक घंटा है यहाँ पे। अब किलोमीटर को आपको मीटर में बदलना है तो आप इसको क्या करिए कि साथ में ही एक किलोमीटर और एक किलोमीटर से गुणा और भाग दे दीजिए। भाग रूप में वही मात्रक लिखिए जिसको आपको यहाँ पे काट देना है, कैंसिल कर देना है, और अंश रूप में वो मात्रक लिखिए जिसमें आपको उत्तर चाहिए। देखिए दोनों ही बराबर हैं, एक किलोमीटर बराबर हजार मीटर, मगर एक किलोमीटर हमने नीचे लिखा जिससे कि ये कैंसिल हो जाए और यहाँ पे हमें मीटर मिल जाए। अब इसी प्रकार से बताइए यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एक घंटा बराबर छत्तीस सौ सेकेंड, ठीक है। तो इससे ये ये कट गया, आपके पास क्या बचा, मीटर प्रति सेकेंड। और जो पांच बचे पांच बटे अठारह की बात की ना मैंने, वो देखिए यहीं से आया है। अगर आप इसे हल करेंगे एक हजार बटे छत्तीस सौ को तो वो पांच बटे अठारह आ जाएगा। और हम यहाँ पे देख सकते हैं कि उत्तर कितना आ रहा है हमारे पास, एक सौ पच्चीस बटे नौ मीटर प्रति सेकेंड। और अगर आप उत्तर देना चाहते हैं और दशमलव प्रसार करके तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक, और यहाँ पे छत्तीस बचा तो तीन सत्ताईस, फिर यहाँ पे आठ बचा तो आठ से बहत्तर, और इस प्रकार से हमारे पास उत्तर आ जाएगा तेरह दशमलव आठ आठ। ये जो एक दशमलव प्रसार आ रहा है ये अपने आप में दोहराता रहेगा, आवर्ती है, तो हम इसको लिख लेते हैं तेरह दशमलव आठ के ऊपर एक रेखा, साथ में मीटर पर सेकंड। ठीक है, तो ये प्रश्न काफी ही रोचक प्रश्न था किस रूप में कि प्रश्न तो एकदम साधारण सा था, इन्होंने ओडोमीटर शब्द का प्रयोग कर लिया, दो अलग अलग हमें दूरी की जो माप है वो दे दिए, इसलिए हम थोड़ा सा यहाँ पे संदेह में आ गए। मगर अगर आपके आधारपूर्ण संकलन एकदम सही है तो आपको कहीं पर भी परेशान होने की जरूरत नहीं है।